नमो नमः। सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादिहेतवे तापत्रय विनाशाय श्री कृष्णाय वयम नुमः। एक मित्र ने पूछा है, गुरुजी प्रणाम, मुझे ध्यान करते हुए दो साल हो गए पर ध्यान लग नहीं पा रहा है, मार्गदर्शन कीजिए। देखो, ध्यान लगना क्या है, एक प्रश्न उठता है मुझे भी। ध्यान लगना को ऐसी कुछ बात नहीं है भाई, आंखें बंद करके बैठो। फिर ध्यान में जाने की जो प्रक्रिया है, तो आपका जो स्वरूप है, आपका स्वरूप क्या है, आप कौन हो, को अहम कुतः आया था, मैं कौन हूं। तो आपके बाद आप जो है वो you are the enlighten being. आप ऐसे एक सच्चिदानंद स्वरूप पर, मैं आपका जो स्वरूप है ना, know your divine nature, know your divine nature. मेरा ये, ये समझ लो, आपका जो दिव्य रूप है, दिव्य स्वरूप को पहचानो। तो दो साल हो गए, चिंता मत करो। अभी क्या होता है मालूम है, आप जो समझते हैं कि ध्यान लगना मीन्स विचार शून्य हो जाना, आप ऐसे सोचते होंगे। ध्यान लगता मीन्स आंखें बंद कर जैसे हम नींद में चले जाते हैं, ऐसा हो जाना। तो ऐसे मत पकड़ो। देखो, ध्यान का पहला जो सिंपल बात है, अपने कोई गुरु के पास हम जाते हैं तो वो गुरु मंत्र देता है। जैसे आप, चलो आप गुरु के पास नहीं गए तो मैं आपको बताता हूँ कि आप मेरे पास आ गए, तो मैंने एक मंत्र बताया। जैसे मैं मंत्र बताता हूँ, गहरा श्वास लीजिए, ओम नमः ओम नमः ओम नमः ओम नमः ओम नमः ओम नमः, फिर बोलिए, बोलते रहिए। अरे भाई यही ध्यान है। उसको आगे जाके आप समझेंगे, उसको समाधि भी बोल सकते हैं। पतंजलि मुनि ने बताया कि समाधि की व्याख्या की करते हुए उन्होंने बताया कि समाधि सिद्धि ईश्वर प्रणिधानात्। और संत भगवान जो ज्ञानेश्वर हो गए, संत ज्ञानेश्वर, उन्होंने बताया समाधि साधन संजीवन नाम। तो उसको जब आप बोलेंगे तो शब्दानुविद समाधि बोलेंगे। तो आप ऐसे मत समझो ध्यान में कुछ होगा भाई। आंखें बंद करो, आंखें खुली भी रखो और भगवान के सामने देखे एक मंत्र करो, तो वही ध्यान है। फिर दूसरा, आंखें बंद करो और सोचो कि मैं शुद्ध हूं, मैं बुद्ध हूं, मैं पूर्ण। एक, एक जो ध्यान होता है, देखो अपने ऋषि मुनियों ने दो बताया, एक प्रेय और एक श्रेय मार्ग है। आध्यात्मिकता का मार्ग है श्रेय का है। ऐसा मतलब नहीं कि प्रेय का मार्ग को भी आप ऐसे नजरअंदाज कर दो। यदि आप स्टूडेंट हैं ना, तो ध्यान करो और ध्यान में अपने श्रेय, जो प्रेय, श्रेय का मतलब मैं दिव्य आत्मा हूँ और प्रेय का मतलब है शरीर से लगते हैं, मैं तंदुरुस्त हूँ, मैं धनवान हूँ, मैं सुखी हूँ। तो प्रेय का भी थोड़ा ध्यान कीजिए। यदि क्या होता है कि यो बिगिनिंग की बात करता हूँ, तो यदि आप स्टूडेंट हैं तो सोचिए कि माई मेमोरी शार्प, मेरी याददाश्त एकदम तीव्र है, मैं तंदुरुस्त हूँ। यदि आपको कसरत करने की ज़रूरत है, आप कसरत नहीं कर पाते, तो ऐसे गलत भी तो सोचिए कि मैं हर रोज़ एक I am doing exercise daily, मैं रोज़ कसरत कर रहा हूँ। ध्यान नहीं लगता है पढ़ने में, तो सोचो वितर्क बाधा ने प्रति मुझे मेरा ध्यान लग रहा है, मुझे पढ़ाई में इंटरेस्ट आ रहा है, सोचिए वो ध्यान लगेगा। तो ध्यान में दो बातें समझ लो, एक प्रेय और एक श्रेय, एक संसार और एक है परमात्मा। तो भेद मत पाड़ो, ये संसार और परमात्मा कैसा ऐसे वो अपने एक गीता का एक श्लोक बोलता हूँ, सांख्य योग पृथक बाला प्रवदंती न पंडिता। ये ज्ञान की बात है, ये भक्ति की बात है, योग की बात, ऐसे डिफ्रेंशिएट मत करो। ये बालक लोग जो बच्चे लोग रहते हैं वो बोलते हैं अरे प्रभु है ना, तो अभी शुरुआत है, जैसे अभी आंखें बंद करके बैठो, प्रभु का नाम लो। तो first step is to take name of God. गहरा श्वास लिया, वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु, जो भी आपकी श्रद्धा है ये बोलो ऐसा, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। फिर अच्छा सोचो, मैं तंदुरुस्त हूँ, मैं धनवान हूँ, मैं सुखी हूँ। श्रेय के बारे में, श्रेय के बारे में भी सोचो कि मैं शुद्ध हूँ, मैं बुद्ध हूँ, निदिध्यासन उसी को बोलते हैं। तो आपके सामने दो रास्ता आता है ध्यान के बारे में। यदि आप यंग एट एज हैं, सुनो तो मैं आपको एक सलाह देता हूँ, ऐसा मुझे इधर से तो मैं ऐसे ही बोलता हूँ कि प्रश्न आता है तो मैं ऐसे ही मान लेता हूँ कि आप अपना दोनों ध्यान कीजिए, श्रेय और प्रेय का। जब आपकी ऐसे ही समझ लो श्रेय के बारे में भी जा सकते हो, it is your choice, मगर ऐसे प्रभु से पूछो, प्रभु से रिश्ता जोड़ो। जैसे मेरे से आप रिश्ता जोड़े ना, आपने प्रश्न पूछा श्रद्धा से, तो प्रभु से प्रभु है। ऐसे प्रभु ऐसा नहीं कि जैसे मैं हूं ऐसा प्रभु है। Acceptance of all is acceptance of God, ऐसी शक्ति का स्वीकार करो और प्रभु को पूछिए कि हे प्रभु मुझे मदद करो। मैं ऐसे लोगों को बताता हूँ, रोज बोलिए ग्यारह बार सुबह और शाम, ईश्वर मेरी रक्षा और मदद कर रहा है। लोगों को बहुत फायदा होता है। लोग मुझे बताते हैं कि गुरुजी जब से हम बोलते हैं तो सारी चिंताएं टल गई है, तो आपकी भी चिंता टल गई। और मेरा तो यही मार्गदर्शन रहेगा कि पहली बात है, एक शब्द ले लो, गहरा श्वास ले लो, फिर बोलो ओम नमः, ओम नमो भगवते वासुदेव, जो श्रद्धा है। फिर दूसरी बात है, पहले संसार का जो रहा प्रेय का भी स्मरण करो, और फिर श्रेय और प्रेय आता है। तो पहले मैं शुद्ध हूं, मैं बुद्ध, इतना यदि मैं आपसे बताता हूं प्रेय का चिंतन करें उसमें श्रेय नहीं आता है, मगर श्रेय का चिंतन है उसमें प्रेय अपने आप आ जाता है। जैसे अभी एक थाली में लड्डू है तो और बहुत की चीज खाने की ऐसे ही समझ लो है, जैसे दाल है, चावल है, रोटी है, सब्जी है, मिठाई भी है, तो आप एक मिठाई पकड़ोगे तो एक ही चीज आपके हाथ में आएगी, दाल चावल पकड़ोगे, मगर आप पूरी थाली को पकड़ लेंगे तो सब आ जाएगा। इसलिए अपने एक मैं श्लोक बोलता हूँ, आप सुनिए। ओमकारं बिंदु संयुक्तं नित्यं ध्यायन्ति योगिन कामदम मोक्षदम चैव ओमकाराय नमो नमः। तो आप ऐसा ध्यान करना, शब्द और विचार अच्छे अच्छे सोचना, ये दो चीज़ है वो प्राइमरी है। फिर आंखें बंद करके आप मानस पूजा करेंगे, वो थर्ड स्टेप आता है। फिर चौथा स्टेप आता है, ध्यान करो, निर्विचार हो जाओ, कुछ करो मत तो अपने आप हो जाएंगे। मगर पहले पहले आप जैसे शब्द से तो शुरू करो, शब्द, शब्दानुविद्ध समाधि, फिर सविचार समाधि, फिर दृश्यानुविद्ध समाधि, ये समाधि है। ऐसे ध्यान कोई बड़ी चीज नहीं है, ध्यान एक सिंपल है। यू, आप कौन हो? अरे भाई, यू आर द ऐसे डिवाइन सोल, आप दिव्य आत्मा हो। तो ध्यान के बारे में ज़्यादा इतना मत सोचो। ध्यान लग रहा है, ध्यान ऐसे नहीं खो जाने का नहीं है। ध्यान का मतलब है जग जाना, होश में आ जाना। देखो एक बड़ी बात ऐसे मैं बताता हूँ कि awareness of your senses, awareness of your body, awareness of prana, awareness of your mind, awareness of intelligence, awareness of self, कि मैं कौन हूँ, सेल्फ रिमेम्बरेंस। आपको जब आत्मबोध हो जाए, आत्मस्थिति में आ जाओ। चलो आपने प्रश्न पूछा, मैंने जवाब दिया। ओम नमः। आपका शुभ हो, आपका कल्याण हो, आपका मंगल हो। ओम नमः, ओम नमः।